नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel MARKET MOVER पे। और आप देख रहे हैं स्क्रीन पे एक खासम खास स्टॉक लगा के रखा हूँ। आज MARKET में तबाही हो गई। जी हाँ, आज बुल्स ने आ, अपना दम तोड़ दिया। जी हाँ, आज बियर्स के ग्रैप में आ चुका है MARKET और यहाँ से MARKET फर्दर गिरावट दिखा सकता है। जी हाँ, फोर्टीन थाउजेंड का जो लेवल था निफ्टी का, ये आज बहुत ही डिसाइसिवली आज MARKET ने इसे तोड़ा है और नीचे पे क्लोजिंग दी है। तो ये अच्छे संकेत नहीं है बिल्कुल भी। और यही चीज़ मैं कहता था कि देखिए MARKET का कोई भी टाइमिंग यहाँ पे सेट नहीं है कि कब MARKET गिरेगा, क्योंकि MARKET आपके हिसाब से बिल्कुल नहीं चलेगा, MARKET अपने हिसाब से चलेगा। आपको अपने हिसाब से चलना। मैं फर्दर मैं कह रहा हूँ कि जब MARKET पिक पे था चौदह हज़ार चार सौ, चौदह हज़ार पाँच सौ, जी हाँ चौदह हज़ार सात सौ तक MARKET गया और उसके बाद MARKET में देखिए करेक्शन स्टार्ट हो गया। अगर आपने अपने पैसे को कैश में रखा तो डेफिनेटली आप नीचे के लेवल्स पर अच्छे अच्छे क्वालिटी के स्टॉक्स को एवरेज कर पाएँगे, कुछ नए स्टॉक को ऐड कर पाएँगे। और देख लीजिएगा MARKET में गिरावट और भी गहराएगी। देखिए सबसे पहला एक फैब, जी हाँ एक फरवरी को बजट सेशन है और बजट के अनाउंसमेंट के दिन अगर बजट एक्सपेक्टेशंस के आसपास भी हुई, MARKET के एक्सपेक्टेशंस के, तो देखिएगा बजट के बाद भी इस MARKET में थोड़ी सी आपको फिर से फर्दर फ्रेश गिरावट देखने को मिलेगी। और अगर बजट अच्छा खासा पेश किया, MARKET अगर इसे पॉजिटिवली लिया, तो फिर MARKET में एक अच्छा खासा आपको अपसाइड देखने को मिलेगा। तो इसी बीच में हम लोग पांच ऐसे शेयर्स देखेंगे जिसमें हर गिरावट पे पैसे लगाने चाहिए। गिरावट का एंजॉय करना है तो आ, MARKET की गिरावट को अपना फ्रेंड समझिए। जी हाँ, MARKET की गिरावट को अपना फ्रेंड समझिए। आपको ऐसी प्रॉब्लम क्यों होती है कि MARKET गिरता तो आपको परेशानी ज़्यादा होती है, बिकॉज आपको ये पता नहीं है कि MARKET में अब गिरावट आएगी या नहीं आएगी। और अक्सर ऐसा होता है कि हम लोग आप एकदम अप पे जाके किसी भी SHARE को बाय करते हैं। तो अभी अगर जिन लोगों के पास कैश में पैसे हैं तो डेफिनेटली आपको ऐसे काउंटर्स चूज करने चाहिए जो MARKET को बिल्कुल भी पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। देखिए आज निफ्टी का ये इंडेक्स कितना गिरा है और टीसीएस का SHARE कितना गिरा है। ये क्वालिटी वाला SHARE है, इसे बिल्कुल ना भूलिएगा। भारत की नहीं पूरे दुनिया की सबसे बड़ी आईटी कंपनी में सबसे बड़ी और उभरती हुई कंपनी नज़र आई है। ये सर्वे में आपको मैंने कल ही वीडियो पे वीडियो के माध्यम से बताया था। एसेंचर को भी पीछे छोड़ रही है। Most valuable share, most valuable company के तौर पे टीसीएस सामने आ रही है। तो इस SHARE को ज़रूर हर गिरावट पे बाई कीजिएगा। लॉन्ग टर्म वालों के लिए कोई भी रेजिस्टेंस और कोई भी स्टॉप लॉस नहीं होना चाहिए। स्टॉक को जहाँ पे मिले पाँच दस परसेंट की गिरावट, आप एक आधा स्टॉक उठा के रख लीजिए, क्योंकि महँगा SHARE है, तीन हज़ार का है तो एक आधा SHARE ही हो सकता है इसी हिसाब से। चलिए देखता हूँ नेक्स्ट स्टॉक कौन सा है। देखिए दूसरा stock none other than Bajaj Finance, ये MARKET को थोड़ा सा पार्टिसिपेट किया है। बिकॉज देखिए अगर पाँच दिनों के स्ट्रक्चर पे दिखाऊं तो लगभग 5200 से स्टॉक नीचे आ चुका है। मैं स्टॉक को क्यों आपके पास प्रेजेंट कर रहा हूँ, या स्टॉक में ऑलरेडी गिरावट है। देखिए एक साल का स्ट्रक्चर, स्टॉक कहाँ तक आया था आपको अच्छी तरीके से पता है। स्टॉक में भारी भरकम गिरावट नज़र आई थी, बट अपने आप को इस SHARE ने कैसे संभाला है आपको अच्छी तरीके से पता है। इसीलिए गिरावट आती है, इस स्टॉक को बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर आपके पास है कैश तो ज़रूर इस कंपनी पे पैसे लगाइएगा। देखिए बैंकिंग और फाइनेंस के रिगार्डिंग सभी शेयर्स पे आपको वीकनेस देखने को मिल रही है। ये एक अपॉर्चुनिटी है MARKET में कि स्टॉक को नीचे के लेवल्स पे कैसे बाई किया जाए। और जो चतुर लोग होते हैं वो क्या करते हैं, इसी का इंतज़ार करते हैं और MARKET में एकदम एग्रेसिवली बाइंग नहीं करते हैं और बैठे रहते हैं, इंतज़ार करते हैं। वो टाइम आ गया, अब स्टॉक MARKET पे देखिएगा अच्छे शेयर्स को नीचे के लेवल्स पे बाई किया जाएगा और आप और हम क्या करेंगे, सिर्फ और सिर्फ देखते रह जाएंगे। फिर भी ये MARKET में होता ही रहता है, एक सबक एक सीख होनी चाहिए जिन लोगों ने अभी तक कैश में अपने आप को कन्वर्ट नहीं किया था। फिर से मौका आएगा MARKET में, ऐसी नहीं है, ये चलता रहेगा, MARKET इसी हिसाब से चलेगी। आपको सिर्फ अपने आप को बदलने की ज़रूरत है। तो अगर इस टाइम आपके पास नहीं है कैश और आप अभी MARKET की जो गिरावट आ रही है उसको पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, तो इससे सीख लेना चाहिए और नेक्स्ट टाइम आगे हम लोग फिर से अपने आप को MARKET के हिसाब से चलने की कोशिश करेंगे। देखिए तीसरा share none other than H D F C bank limited होगा। H D F C bank भी उसी क्राइटेरिया पे फुलफिल करता जो MARKET में गिरावट के बाद अपने आप को ज़बरदस्त बाउंस बैक किया, ज़बरदस्त बाउंस बैक किया है इस SHARE ने और ये SHARE MARKET MARKET को पार्टिसिपेट कर रहा। बैंक निफ्टी आज 1000 पॉइंट डाउन साइड रहा और देखिए बैंकिंग इंडेक्स की वजह से सारे बैंकों की एकदम हालत ख़राब हो गई। सभी बैंक में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है। डेफिनेटली आपको नीचे के लेवल्स पे इस बैंकिंग सेक्टर पे इस बैंक को तो बिल्कुल नहीं भूलना चाहिए। बहुत ही बहुत ही ज़बरदस्त बैंक है, बहुत ज़बरदस्त, जिसका कोई हिसाब नहीं है। बहुत ज़बरदस्त उमदा रिटर्न्स स्टॉक ने निकाल के दिया है। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा डिफेंसिव प्ले है ये H D F C bank banking sector में। आप आई सी आई सी बैंक के साथ जा सकते हैं, सभी बैंकों पे गिरावट आएगी। चलिए देखता हूँ नेक्स्ट स्टॉक। देखिए next stock none other than Reliance Industry. Reliance Industry में तो अच्छी खासी गिरावट है, रिजल्ट अच्छा होने के बाद भी इसमें गिरावट देखने को मिल रहा है। पाँच दिनों से अगर देखा जाए तो स्टॉक ट्वेंटी वन हंड्रेड से करेक्ट होते होते नाइनटीन हंड्रेड के आसपास में आ चुका। नाइनटीन हंड्रेड का लेवल भी इसने तोड़ा है, इसमें थोड़ा सा कॉन्शियस रहिएगा।
शायद आपको ये स्टॉक और भी डिप दिखाए। जी हाँ, और भी डिप दिखा सकता है, बिकॉज देखिए सिक्स मंथ का लो जो है ना इस स्टॉक का, वो है 1850 का। यही है टेक्निकल चीज़ों को ध्यान में देने का। 1850 के नीचे की क्लोजिंग स्टॉक में फर्दर गिरावट आएगी। तो रिलायंस इंडस्ट्री को एकदम बाज की तरह देखते रहिए। रिलायंस इंडस्ट्री एक बार बहुत ज़बरदस्त मौका देगा। मुझे ऐसा लगता है कि अगर 1850 को ये स्टॉक तोड़ता तो फिर ये स्टॉक में बड़ी करेक्शन नज़र आएगी, जो स्टॉक को 1700 और फाइनली एट सिक्सटीन हंड्रेड तक स्टॉक को ले जा सकता है। ऐसा हर बार ऐसा होगा, ऐसा बिल्कुल भी इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं है, लेकिन टेक्निकली स्टॉक में अगर ये लेवल टूटता है तो आपको फर्दर फ्रेश गिरावट देखने को मिलेगी, ठीक है। तो रिलायंस इंडस्ट्री को देखते रहिए, जहाँ पे मन करे ग्रैब कीजिए। आप तो लॉन्ग टर्म के लिए जाएंगे तो रिलायंस इंडस्ट्री बिल्कुल परफेक्ट है अभी के लिए। चलिए देखता हूँ नेक्स्ट स्टॉक को। देखिए एक स्टॉक तो मैं अपने फेवरेट स्टॉक को आपके सामने प्रेजेंट करना चाहूँगा, Larsen and Toubro Infotech Limited. इस शेयर को तो मैं कतई नहीं भूल सकता हूँ। देखिए आज MARKET में इतनी गिरावट में भी ये स्टॉक साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी आपको दिखा रहा। जी हाँ, साढ़े तीन परसेंट की। तो ये एक ऐसा स्टॉक है जिसे मैं बिल्कुल नहीं भूल सकता हूँ। स्टॉक फिर से फोर्टीन हंड्रेड के आसपास में जाने की, आ, जी हाँ, फोर्टी फोर हंड्रेड के आसपास में जाने की कोशिश कर रहा है। आप अगर बने हुए हैं तो डेफिनेटली आपको एंजॉय करना चाहिए। एक प्रॉफिट बुकिंग आ चुकी है जो 4008 के आसपास में था। स्टॉक में आज अच्छी मोमेंटम थी। स्टॉक आज फोर्टीन वन हंड्रेड तक ऊपर गया था और लास्ट में क्लोज कहाँ पे हुई, fourteen hundred, forty, sorry, four thousand twenty eight के आसपास में यहाँ पे क्लोजिंग हुई है। देखिए कोई चीज़ अगर मिस्टेक हो जाती है बोलने में तो उसे इग्नोर कीजिएगा, बिकॉज बहुत सारी चीज़ें बतानी रहती है और टाइम फ्रेम भी आपको कम आ, आ, होना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा टाइम होने से आपको दिक्कत होती है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। तो ये पांच स्टॉक क्वालिटी वाले स्टॉक मैंने आपके सामने प्रेजेंट किया, लेकिन आपको करना क्या है, अपनी खुद की स्टडी एनालिसिस करनी है और उसके बाद स्टॉक पे बनना है। हमारे कहने पे बिल्कुल नहीं बनिएगा, बिकॉज हमारा काम अब तक अपडेट पहुंचाना, अच्छी अच्छी चीज़ें पहुंचाना, हम हमारा काम बिल्कुल नहीं है कि आपको स्टॉक सजेस्ट करना। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए स्टॉक MARKET पे पैसे लगाइएगा और अपनी स्टडी एनालिसिस किए बिना तो किसी SHARE पे नहीं बनिएगा। और अगर आपके फाइनेंशियल एडवाइज़र होंगे तो आप उनसे ज़रूर एक बार सलाह लीजिएगा, तभी स्टॉक पे बनिएगा। This is my disclaimer. Video अच्छा लगा, स्टॉक अच्छा लगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा for the latest and genuine information regarding the stock market पाने के लिए। Thank you.